हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? सब बढ़िया? चलो बहुत बढ़िया। मैं आपको अब आ, मतलब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ एक topic which is the law of conservation of mechanical energy. इस टॉपिक को दो video lectures में पढ़ाया जाएगा बच्चों। आज के video lecture में हम लोग बात करेंगे जनरल आइडिया क्या है conservation of mechanical energy का और स्ट्रेट फॉरवर्ड न्यूमेरिकल्स उस पर क्या हैं, ठीक है। फिर हम इसको अप्लाई करेंगे, थोड़ा और डेप्थ में हम लोग चलेंगे और बात करेंगे कि इसको अलग से और Conservative और non conservative forces के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना और फिर और ज़्यादा इन डेप्थ न्यूमेरिकल्स करना, वो सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे सेकंड पार्ट में। मतलब मुझे लग रहा है कि इसको दो पार्ट्स में बनाने की ज़रूरत है, तो मैंने इसको दो पार्ट्स में बनाया है। तो आज के लेक्चर में तो जनरल बातें होंगी सिर्फ और बेसिक बेसिक न्यूमेरिकल्स, ठीक है। तो conservation of mechanical energy क्या है बच्चों? सबसे पहले तो हम लोग बात करें कि Mechanical Energy क्या है। Mechanical Energy है बच्चों किसी भी बॉडी की kinetic energy plus potential energy को मिला के हम लोग क्या बोलते हैं, Mechanical Energy बोलते हैं। Conservation of mechanical energy कहता है कि किसी भी सिस्टम की, किसी भी बॉडी की कह लो आप, सिस्टम की बात हम लोग सेकंड video lecture में करेंगे when there are more than one bodies, एक से ज़्यादा बॉडीज़ की बात होगी। मैंने बोला डिटेल न्यूमेरिकल्स की बात हम लोग उसमें करेंगे, ठीक है। तो अगर एक बॉडी है हमारे पास, तो law of conservation of energy ये कहता है बच्चों कि उस बॉडी की at any instant of time potential और काइनेटिक एनर्जी का जो सम होगा वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, प्रोवाइडेड कि उस सिस्टम पे, उस बॉडी पे बाहर से कोई non conservative force ना लग रही हो, यानी कि कोई ऐसी फोर्स ना लग रही हो जो उसकी एनर्जी घटा रही हो। फॉर एग्जाम्पल फ्रिक्शन, ऐसी फोर्सेस को हम फिलहाल इग्नोर कर देते हैं, तब हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे और फिर ऐसी फोर्सेस को भी हम मिला लेंगे, तब हम देखेंगे कि क्या करना है, ठीक है। अभी हम लोग बात कर रहे हैं कि सिस्टम में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रही है जो उसकी एनर्जी डिक्रीज करेगी, यानी कोई एक्सटर्नल रेजिस्टिव फोर्स यानी कि non conservative force नहीं लग रही है। बॉडी पे सिर्फ Conservative forces लग रही हैं और बॉडी में सिर्फ दो ही एनर्जीज हैं, Potential Energy और काइनेटिक एनर्जी। ऐसे में क्या होगा बच्चों, जब भी उसकी एक एनर्जी कम होगी तो दूसरी बढ़ेगी। इस बात की इस बात की चर्चा पिछले दो तीन लेक्चर से होती आ रही है कि जब भी आप किसी सिस्टम पे वर्क करते हैं आप उस सिस्टम की Potential Energy चेंज करते हैं। जैसे ही आप एक्सटर्नल फोर्सेस रिमूव करते हैं वो सिस्टम फिर से उस Potential Energy को काइनेटिक एनर्जी में बदल लेता है। फॉर एग्जाम्पल, एक बॉडी को मैं ऊपर लेकर गया, ग्रेविटी के अगेंस्ट एक बॉडी को उठा के ऊपर लेकर गया, तो मैंने जो वर्क किया वो बॉडी में Potential Energy की फॉर्म में स्टोर हुआ। लेकिन जैसे ही मैंने छोड़ा, अभी मैं पकड़ के रखा हूं तो बॉडी वहीं रहेगी, जैसे ही मैंने छोड़ा बॉडी को जो मैंने वर्क करके Potential Energy भरी उसमें, वो उसको छोड़ते ही यूज करेगी और उस Potential Energy को अपनी काइनेटिक एनर्जी में बदल लेगी।
ठीक है। अब वो potential energy चाहे ग्रेविटेशनल potential energy हो चाहे elastic potential energy, हम दोनों को ही डिस्कस करेंगे। जब हम बोल रहे हैं potential energy तो हमारा मतलब है दोनों एनर्जीज, दोनों में से कोई सी भी एनर्जी। तो potential energy और काइनेटिक एनर्जी का sum at any instant of time constant रहेगा एक बॉडी के लिए। ये है law of conservation of mechanical energy और इसको यूज करके हम मैथमेटिकल इक्वेशन बना सकते हैं और अपने न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। हम देखेंगे इसको एग्जाम्पल से। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं पेंडुलम से। पेंडुलम के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा आते हैं तो उसी से शुरुआत की जाए। एक पेंडुलम है हमारा, जिस पेंडुलम को हमने मान लो खींचा 60 डिग्री के एंगल तक और फिर छोड़ दिया। तो बताओ जब वो मीन पोजीशन पे होगा तो उस बॉब की, पेंडुलम के बॉब की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी जब वो मीन पोजीशन पे होगा। मान लेते हैं हमें ये गिवन है कि length of the pendulum is, length of the pendulum is 1 metre and mass of the bob is 500 gram, मान लो ऐसा हमको दिया हुआ है। Find the kinetic energy of this bob when it is at lower most point and it is released from this position, जब ये एंगल विद वर्टिकल कितना है 60 डिग्री। अब पेंडुलम के लिए आपको एक रिलेशन बताया था, जरा फटाफट उसको फिर से बता दूं, बहुत ज़्यादा काम आता है। जैसे पेंडुलम यहाँ वर्टिकल से मान लो थीटा एंगल पर है, वर्टिकल से थीटा एंगल पर है और इसकी जो लेंथ है बच्चों, इसकी लेंथ है एल, ठीक। आपको पता है कि potential energy निकालने के लिए आपको हमेशा एक रेफरेंस लेवल लेना होगा। पेंडुलम के केस में वो रेफरेंस लेवल लिया जाता है जो इसकी लोअर मोस्ट पोजीशन है वहां से, सेंटर से, क्योंकि आपको बताया था कि अगर बॉडी पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं है और सिमेट्रिक है और यूनिफॉर्मली मास उसमें डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हम डिस्टेंसेस कहाँ से लेते हैं, उसके सेंटर से लेते हैं, है ना। तो इसके सेंटर से हम लोग लेंगे। आप मतलब पीछे वाले पूरे लेक्चर्स देख के आओ तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। वैसे मेरी पूरी कोशिश रहती है कि आपको डायरेक्ट आ गए हो तब भी समझ में आए, लेकिन अगर पीछे वाला देख के आओगे तो बिल्कुल स्ट्रांग आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे, आप बहुत ईजिली समझ पाओगे चीज़ों को। अब क्या है कि हमारे पास एक रिलेशन होना चाहिए जो एच, एल और थीटा को रिलेट करे, क्योंकि पेंडुलम वाले ज़्यादातर क्वेश्चंस में एल थीटा दिया रहता है बट चाहिए होता है एच, क्योंकि ये कितना ऊपर गया है, वर्टिकली कितना ऊपर गया है, वही तो डिसाइड करेगा कि इसकी potential energy कितनी है, ठीक है। तो ये रिलेशन क्या रहता है, अगर मैं इसको यहां से जोड़ दूं, ये एच है तो ये लेंथ भी एच होगी, है ना, और ये, ये पूरा एल है तो ये भी एल होगा, ये पेंडुलम का स्ट्रिंग ही तो है, ठीक। तो हमें चाहिए ये, ये क्या होगा, एल माइनस दिस, इसका कुछ नाम रख दो O A, so this H will be L minus O A, और ओ ए होगा इस ट्रायंगल में इस एंगल के रिस्पेक्ट में बेस, बेस होता है hypotenuse into cos theta, hypotenuse है इसका एल, तो एल कॉमन आ गया, यहाँ पे क्या बचा, वन माइनस कॉस थीटा। ये आपको याद रखना है, ठीक है, ठीक है। तो हम इक्वेशन तो यहाँ पर बाद में बनाएंगे, पहले हम सोचें कि हो क्या रहा है। हो ये रहा है बच्चों कि जब आपने इसको खींचा पकड़ के, तो आपने जो work किया, आपने वो work इसकी हाइट को बढ़ाने में किया, तो आपने इसको खींचने में जो work किया वो स्टोर हो जाएगा इसमें in the form of potential energy. और जैसे ही आप छोड़ेंगे, आपने work किया potential energy की फॉर्म में, क्या बताया था मैंने, जैसे ही आप छोड़ेंगे सिस्टम अपनी potential energy को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करने लगता है। हर जगह पर पोटेंशियल और काइनेटिक का जो सम है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, ये हमारा लॉ है। तो जैसे ही आप इसको छोड़ोगे ये डर करके भागता है, भागता मतलब Motion आ गया इसमें, Motion है मतलब काइनेटिक एनर्जी है, तो वो काइनेटिक एनर्जी आ कहां से रही है इसमें, हमने जो इसमें भरी potential energy वो छोड़ते ही काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुई। तो अगर आप पोजीशन ए लो और पोजीशन बी लो, अब आपको मैं इक्वेशन बनाना सिखाता हूं। आप सिस्टम की कोई भी दो पोजीशंस ले लो, बॉडी की कोई भी दो पोजीशंस ले लो, आपने ये रखना है total energy at one position should be equal to total energy at other positions, at other position. फिलहाल हमारा टोटल एनर्जी से मतलब है kinetic energy plus potential energy, हम उसी पे फोकस करेंगे अभी कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। ओके, सो ए पे टोटल एनर्जी कितनी है, M G H, potential energy कितनी है ए पे, M G H plus kinetic energy है जीरो, क्योंकि यहां तो इसकी वेलोसिटी है ही नहीं भाई, यहां से तो चला है ना ये, यहां पे तो जस्ट इसकी वेलोसिटी जीरो है। अब जैसे जैसे ये नीचे आके आता जाएगा अपनी वेलोसिटी बढ़ाता जाएगा, यहां तक आते आते मान लो इसकी पोटेंशियल, इसकी काइनेटिक एनर्जी हो गई, इसकी वेलोसिटी हो गई v, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, हाफ एम वी स्क्वायर। और क्योंकि हमने जो हाइट ली है वो इसी लेवल से ली है, तो इस खुद के लेवल पे तो इसकी हाइट जीरो है, तो यहां तक आते आते आपकी जो potential energy है वो क्या हो गई, जीरो। सिंपल सा फंडा यहां पे हमको मिला जो हम लोग बार बार डिस्कस कर रहे हैं कि आपने जितनी इसको potential energy दी वही पूरी की पूरी potential energy यहां पे आके काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक। तो आपने इसको कितनी potential energy दी थी, हमें क्या बोला है, मीन पोजीशन पे इसकी काइनेटिक एनर्जी निकालो, तो सिंपल आंसर है कि मीन पोजीशन पे ये रही इसकी काइनेटिक एनर्जी, वो होगी एम जी एच के बराबर। एम कितना है, 500 ग्राम, 500 बाय 1000 यानी half K G into G into H. H हमें निकालना पड़ेगा, यहाँ पे हम लोग एच निकाल लें, इसी के लिए हमने फॉर्मूला डिराइव किया one into one minus cos sixty degree. Cos sixty होता है बच्चों half, so this is one minus half. कितनी हाइट तक गया ये, हाफ मीटर तक, है ना। यहाँ पे डाल दो हाफ, तो काइनेटिक एनर्जी होगी बच्चों, काइनेटिक एनर्जी होगी, ये दो कट गया, ये भी कट गया, five two point five joule.
ये समझ में आई बात आपको? और यहां पर यह भी बोला जा सकता है कि find the velocity of this bob when it is at this mean position. तो काइनेटिक एनर्जी आ गई है, आप इसको हाफ एम वी स्क्वायर के इक्वल पुट कर दो, एम आपको पता है, वी आ जाएगा। समझ में आई बात? अब देखो थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करें क्वेश्चन को। मान लो एक पार्ट और बना दें हम इस क्वेश्चन का कि यहां से हमने इसको छोड़ा, कितने से छोड़ा हमने इसको, 60 डिग्री के एंगल से, और यहां तक आ गया ये, मान लो 30 डिग्री के एंगल तक, वर्टिकल से 30 डिग्री के एंगल तक, ये तो इसकी तीसरी पोजीशन है। अब कह रहा है कि ये ये क्वेश्चन हम लोग बना लेते हैं अब कि मान लो यहां से यहां आया 60 डिग्री, ये पूरा 60 डिग्री है, 60 डिग्री के एंगल से 30 डिग्री के एंगल तक आया, इस पोजीशन पे बताओ कि इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या है। ठीक, तो आप अपनी इक्वेशन कैसे बनाओगे, ये पोजीशन है ए, ये है बी, आपने सिंपल लिखना है T E at A is equal to T E at B, और अगर ये पोजीशन सी है तो is equal to T E at C, पर उसकी हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। यहां तक कितनी हाइट आई थी बच्चों इसकी, यहां पे अभी हमने लिखा था हाफ मीटर, यहां पे टोटल एनर्जी क्या है, सिर्फ potential energy M G H, लेकिन यहां पे तो पोटेंशियल भी होगी और काइनेटिक भी होगी। भाई यहां पे तो रेफरेंस लेवल हमारा ही है, है ना, यहां पे तो इसकी हाइट भी है और ये चल भी रहा है, यहां से जब छोड़ोगे तो यहां तक आते आते वेलोसिटी तो होगी ना उसके अंदर, तो यहां पे आपकी जो टोटल एनर्जी है वो होगी यहां पे इसकी काइनेटिक एनर्जी जो हमें नहीं पता, वही हमने निकालनी है। तो यहां पे इसकी kinetic energy at B plus यहां इसकी potential energy कितनी होगी, एम जी, यहां तक की हाइट कितनी है, फिर से वो रिलेशन लगाओ, एच कितना होता है, L into one minus cos theta. ठीक, पुट करो, एल, एल तो वन है, है ना, उसको छोड़ दो, one minus cos thirty degree, cos thirty degree होता है रूट थ्री बाय टू। ठीक, ये कितना आएगा, ये तो हमने पहले भी निकाला था, ये इससे कट गया, टू पॉइंट फाइव ये है, माइनस ये इधर आ जाएगा five into two minus one point seven three by two equal to kinetic energy at B.
तो आप समझ रहे हो, देखो this minus this, kinetic potential energy at this point minus potential energy at this point, यानी कि काइनेटिक एनर्जी जो है वो दोनों पोजीशंस की potential energy के डिफरेंस के बराबर है। इसका मतलब यह है कि potential energy जितनी घटी काइनेटिक उतनी बढ़ी। यही law of conservation of energy है, है ना। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्या आएगा 2.5, इसको काट के भी 2.5 आएगा, वो हमने कॉमन कर लिया, 1 माइनस यहाँ पे क्या बचा zero point two seven, this is kinetic energy at B. 1 minus 0.27 is 73 ना, 0.73, 2.5 into 0.73 kinetic energy at B. आप इसको प्रोडक्ट को निकाल सकते हो। समझ में आई बात? तो फिर आपको यह भी बोला जा सकता है कि यहाँ पर वेलोसिटी कितनी है, तो आप इस काइनेटिक एनर्जी को equal to half M V square put करके वेलोसिटी निकाल लो। ठीक, तो पेंडुलम के आप इस तरीके से कर सकते हो। अब आते हैं जरा Elastic potential energy पे, जो स्प्रिंग वाले क्वेश्चंस थे उनको देखते हैं। आओ देखो, जैसे मान लो यहां पर एक स्प्रिंग हमने अटैच कर दिया और इधर से एक ब्लॉक चलता हुआ आ रहा है। मान लो ये 5 केजी का ब्लॉक है और इसकी तरफ आ रहा है 5 मीटर पर सेकंड से। इस स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट है 10 न्यूटन पर मीटर। अब रेजिस्टिव फोर्सेस तो कहीं पर भी नहीं है, ये लोग हम, ये हम लोग मान के चल रहे हैं, ठीक है। आगे इंक्लूड करेंगे रेजिस्टिव फोर्सेस को, फिलहाल नहीं, पहले सिंपल सिंपल बात करते हैं ना, फिर हम थोड़ा बढ़ाएंगे इसकी कॉम्प्लेक्सिटी। तो ये, ये ब्लॉक इसकी तरफ आ रहा है। अब क्वेश्चन ये है कि जब ये ब्लॉक इसको हिट करेगा स्प्रिंग को, तो बताओ ये स्प्रिंग में मैक्सिमम कंप्रेशन कितना होगा, स्प्रिंग में मैक्सिमम कंप्रेशन कितना होगा। अब जरा हिसाब लगाओ, सिस्टम क्या है हमारा, सिस्टम है स्प्रिंग और block and there are no resistive forces involve. भाई रेजिस्टिव फोर्सेस होती है तो ओवरऑल एनर्जी जो है सिस्टम की घटती जाती है, फिर हम लोग नहीं कह सकते कि हर टाइम पे उसकी एनर्जी बराबर रहेगी, इसीलिए रेजिस्टिव फोर्सेस को हम लोग बाद में इंक्लूड करेंगे। लेकिन अभी रेजिस्टिव फोर्सेस इन्वॉल्व नहीं है तो मतलब सिस्टम की टोटल एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहेगी। सिस्टम है ब्लॉक प्लस स्प्रिंग, ब्लॉक और स्प्रिंग की टोटल एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहेगी। तो जरा लगाओ, अब एक पोजीशन तो ये है, दूसरी पोजीशन ये है जब ये मैक्सिमम कंप्रेस हो गया, दूसरी कॉन्फ़िगरेशन कह लो सिस्टम की, जब ये ऐसे कंप्रेस हो गया, जितना कंप्रेस हो सकता था ये हो गया, ये ब्लॉक ऑब्वियसली इससे चिपका हुआ होगा, जब ये पूरा कंप्रेस हो जाएगा तो total energy in this case and total energy in this case should be equal. ये केस है हमारा A, this case is B, total energy in case A should be equal to total energy in case B.
अच्छा, स्प्रिंग की क्या एनर्जी है इस टाइम पे? है ही नहीं, क्योंकि स्प्रिंग में एनर्जी तब आती है जब स्प्रिंग कंप्रेस होता है। अभी स्प्रिंग तो अपनी रिलैक्स्ड पोजीशन में है, तो स्प्रिंग की यहां पर एनर्जी है जीरो, प्लस ब्लॉक में कौन सी एनर्जी है? Kinetic energy. ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी कितनी है? Half M we square. अब आ जाओ बी वाले पे। अब ये स्प्रिंग पूरा दब चुका है, मान लो ये एक्स दबा, हाफ के, जब ये पूरा एक्स दबा तो इसको एक्स दबाने के लिए इसको इस पे कितना वर्क करना पड़ता है? हाफ के एक्स स्क्वायर, यानी इसकी potential energy कितनी बढ़ गई? इतनी। प्लस जब ये ब्लॉक इसको पूरा दबा चुका होगा बच्चों, ठीक उस इंस्टेंट पे, तो ब्लॉक रेस्ट पे होगा, क्योंकि अगर ब्लॉक अभी भी रेस्ट पे नहीं है तो अभी तो और दबाएगा ना फिर। और अगर आप सोच रहे हो कि दबा के वापस जा रहा है तो फिर ये एक्स उसका मैक्सिमम कंप्रेशन कैसे हुआ? तो मैक्सिमम कंप्रेशन के इंस्टेंट पे, ठीक उस इंस्टेंट पे ब्लॉक होगा रेस्ट पे, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? जीरो। ये हमारी इक्वेशन बन गई। यहां पर हाफ से हाफ कट गया, ये कटा, यहां पे बचा टू, एक्स स्क्वायर हमारा आ गया, एक्स स्क्वायर हमारा आ गया twenty five by two, x हमारा आ गया फाइव बाय रूट टू, जिसको आप रूट टू से मल्टीप्लाई रूट टू से डिवाइड कर सकते हो। वो आगे मैथ्स का काम है, वो आप पे छोड़ा जा सकता है, फिर भी मैं लिख देता हूँ इतना स्प्रिंग जो है हमारा कंप्रेस होगा। क्लियर? ठीक है। इसमें एक चीज़ और ऐड कर देते हैं बच्चों, हम मान लो क्वेश्चन ये बना देते हैं कि बताओ जब ये स्प्रिंग अपनी मैक्सिमम कंप्रेशन से आधा दबा, जब ये स्प्रिंग, भाई मैक्सिमम कंप्रेशन अभी नहीं हुआ है, अभी स्प्रिंग आधा ही दबा है, जितना उसने मैक्सिमम दबना है उससे आधा ही दबा है, उस टाइम पे बताओ ब्लॉक की वेलोसिटी क्या होगी। ये हमारा क्वेश्चन है। ठीक है, तो एक कॉन्फ़िगरेशन तो हमारी यही रहेगी, तो उसमें तो टोटल आपका यही आएगा half half into five into five का स्क्वायर इक्वल टू, जब ये आधा दबा है, जब ये आधा दबा है तो बताओ आ, कितना दबा है ये, इसका हाफ है ना, इसका हम लोग हाफ कर देंगे क्योंकि ये मैक्सिमम कंप्रेशन है, तो आधा दबा है मतलब इसका हाफ दबा है, तो बताओ कितना होगा ये, तब उस, उस वक्त उसकी एनर्जी कितनी होगी जब ये इसका आधा दबा है, हाफ के और इसका half two point five by two root square plus, अभी आधा ही दबा है तो अभी भी ब्लॉक में काइनेटिक एनर्जी बची है, अभी भी ब्लॉक में काइनेटिक एनर्जी बची है क्योंकि ये आधा ही दबा है, अभी तो ये और दबाएगा उसको, तो टोटल एनर्जी यहां पर ये स्प्रिंग की Elastic potential energy जीरो, जब आधा दबाए तो स्प्रिंग की Elastic potential energy plus block की काइनेटिक एनर्जी।
ठीक है, तो ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी क्या आएगी यहां से, ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी आएगी दिस माइनस दिस। तो जब हम इसको निकालेंगे ये कितना है 125 बाय टू माइनस फाइव इंटू इसका स्क्वायर कर दो, 25 का square 6.25 by four into two, है ना, 125 by two minus two, two point five into six point two five, one twenty five by two आपका होगा sixty four, sixty two point five, sixty two point five minus, इसको सॉल्व कर लें हम लोग थोड़ा सा, six twenty two twenty five, fifteen point six two five है ना, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स ले लो, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स, तो sixty two point five, sixty two point five minus fifteen point six, forty six point nine. देखना कोई गलती ना हो, कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है बीच में करते हुए, बट आई थिंक ठीक है। काइनेटिक एनर्जी इसकी 46.9 जूल होगी बच्चों, जब ये स्प्रिंग को आधा दबा चुका होगा ब्लॉक। तो अब काइनेटिक एनर्जी आ गई, इसको हाफ एम वी स्क्वायर के इक्वल पुट करके आप इसकी वेलोसिटी भी निकाल सकते हो। समझ में आई बात? ठीक है, नेक्स्ट आते हैं जिसमें हम लोग kinetic energy, elastic potential energy और ग्रेविटेशनल potential energy तीनों ऐड कर देते हैं। देखें उस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। जैसे मान लो एक क्वेश्चन है कि यहाँ से मान लो ऐसा हम कोई ऐसा स्लोप ले लेते हैं, ऐसा और फिर ऐसा सपोज, है ना। यहाँ से मान लो इसकी हाइट है टेन मीटर और ये हाइट है मान लो टू मीटर और ये हाइट है मान लो सिक्स मीटर, ठीक। यहाँ से हमने एक बॉडी को छोड़ा, यहाँ से हमने एक बॉडी को छोड़ा। अब उस बॉडी का मास जो है वो सपोज है 200 ग्राम। क्वेश्चन है कि बताओ यहाँ पर उस बॉडी की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, हम्म, इस पॉइंट पोजीशन सी पर और मान लो बी पर भी उस बॉडी की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, ठीक। अच्छा, थोड़ा सा और बढ़ा दें इस क्वेश्चन को। मान लो यहाँ पर एक स्प्रिंग लगा है और बोला है कि बताओ ये स्प्रिंग कितना कंप्रेस होगा मैक्सिमम जब ये बॉडी फाइनली यहाँ से आती हुई इससे टकराएगी। तो इस स्प्रिंग का जो स्प्रिंग कांस्टेंट है वो है टेन न्यूटन पर मीटर, ठीक है। ये वॉल है, ये ग्राउंड है, ऐसा कुछ हम क्वेश्चन बना लेते हैं। मतलब दो तीन क्वेश्चंस कंबाइन हो गए इसके अंदर, आपको अलग अलग पूछे जा सकते हैं। तो कोई रेजिस्टिव फोर्स इन्वॉल्व नहीं है, law of conservation of mechanical energy लगाया जाएगा यहाँ पे। Total energy at this position, मान लो ये पोजीशन है A, total energy at position A should be equal to total energy at position B should be equal to total energy at position C, equal to, plus क्यों कर दिया भाई, इक्वल टू, ठीक है। So total energy at A is what, यहां पे तो सिर्फ उसकी potential Energy होगी, अभी यहां पे तो ये रखी हुई है, जस्ट इसको हमने यहां से छोड़ा है, तो यहां पे इसकी potential Energy होगी एम जी, जी को हम लोग टेन ले रहे हैं हर क्वेश्चन में इजी बनाने के लिए, ठीक है, plus kinetic energy, kinetic energy zero, plus total energy at B, total energy at B, B पे बच्चों क्या होगा, बी पे इसकी potential Energy होगी, यस होगी। ये हमारा रेफरेंस लेवल है ना, यहां से दो मीटर की हाइट पर तो ये है ही, तो एम जी एच प्लस यहां तक आते आते मान लो इसकी वेलोसिटी हो गई वी, तो हाफ एम, एम हमें लिखने की जरूरत भी नहीं थी, कट गया देखो, इंटू we square. ये तो simply this minus this is this. क्या कहना चाह रहे हैं हम कि यहां जो potential Energy थी वो माइनस यहां जो potential Energy थी वो, that is equal to kinetic energy. Decrease in potential energy equal to increase in kinetic energy. आप, आप ये बात भी डायरेक्ट याद रख सकते हो, decrease in PE equal to increase in KE. ऐसे क्वेश्चंस में ऐसे भी आप इक्वेशन बना सकते हो। हम किस तरीके से बना रहे हैं इक्वेशन, हम इस तरीके से इक्वेशन बना रहे हैं कि भाई हर जगह टोटल एनर्जी सेम रहती है, लेकिन फाइनली आप जब पहुंचोगे तो आप हमेशा या तो इस पे पहुंचोगे decrease in PE equal to increase in KE पे, या आप पहुंचोगे increase in KE equal to decrease in PE पे। बात एक है, ऑब्वियसली एक एनर्जी जैसे जैसे जितनी जितनी कम होती जाती है दूसरी उतनी उतनी बढ़ती जाती है, ठीक। सो ये पूरा टेन भी, टेन तो खैर नहीं, टेन तो उसमें नहीं है ना, तो ये पूरा और ये पूरा ये गया, तो hundred equal to twenty plus V square by two, so we get V square by two equal to eighty. हम्म, ठीक है, V square equal to one sixty या फिर v is root one sixty, सोलह का रूट चार, four root ten metre per second यहाँ वेलोसिटी होगी बॉडी की। और अगर काइनेटिक एनर्जी पूछी है तो काइनेटिक एनर्जी होगी ये पूरी, है ना। वेलोसिटी आ गई तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, या सीधा potential energy को सब्ट्रैक्ट कर दो, दिस माइनस दिस, तो काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। बी पे वेलोसिटी होगी ये, सी पे वेलोसिटी क्या होगी? अच्छा जी, सी पे वेलोसिटी के लिए फिर से अब जैसे ये बॉडी यहाँ से जैसे जैसे नीचे आई, इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ी, पोटेंशियल घटी। अब ये जब वापस यहाँ ऊपर जाएगी तो इसकी हाइट बढ़ रही है तो potential energy बढ़ेगी तो काइनेटिक घटेगी, एक के एक्सपेंस पे दूसरा होना है। तो हम इतना ज्यादा ना सोचें, हम सीधा ये लगाएं कि total energy at A should be equal to total energy at C, बस जैसा हमने इसके लिए किया। अब इसको हम उस तरीके से करते हैं, देखो ए से सी तक आते आते बीच में कुछ भी हुआ, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। ए से सी को कंपेयर करूं तो इसकी potential energy कितनी कम हुई, potential energy हम ये लगा रहे हैं decrease in potential energy equal to increase in kinetic energy. इसकी potential energy कितनी कम हुई, देखो इससे आप इक्वेशन बनाओगे यही आएगी, बट मैं कह रहा हूं इससे भी बना सकते हो। इक्वल टू यहां पे क्या होगी, decrease in decrease in potential energy equal to यहां पे जो काइनेटिक एनर्जी बची वो। एम और जी तो मैंने कॉमन ले लिया, एम से एम यहां कट गया, जी है टेन, हाइट का डिफरेंस कितना है दस माइनस छह चार, equal to half V square, so V square is eighty, है ना, फोर्टी इंटू टू एट्टी, तो v कितना आ जाएगा root eighty metre per second. यहाँ पर जो इसकी वेलोसिटी होगी बॉडी की वो ये होगी। समझ में आई आप बात आपको? ठीक है। अच्छा अब एक चीज और देखो, जब ये बॉडी इस पॉइंट पे पहुंचेगी यानी कि पोजीशन डी पे, तो इसकी टोटल हाइट क्या हो चुकी होगी, जीरो। देखो हो क्या रहा है बीच में, ये ऐसे इस इस पाथ से आई है ना, तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ते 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 फिर कम होते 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 फिर बढ़ते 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 यहां तक बढ़ गई। potential energy कम होते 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 फिर बढ़ी potential energy और घटते घटते यहां पे जीरो हो गई। डी एक स्पेशल पॉइंट है, डी बीच में कुछ भी हुआ, डी तक आते आते बॉडी की काइनेटिक एनर्जी फुल हो चुकी है जितनी बढ़ सकती थी, potential energy बिल्कुल जीरो हो चुकी है, क्योंकि पूरी की पूरी हाइट रेफरेंस लेवल से पूरी की पूरी हाइट इसकी जीरो हो चुकी है डी पे। यानी कि PE at D will be equal to KE at A, है ना। टोटल एनर्जी अगर लगाएं तो टोटल एनर्जी यहां पे सिर्फ काइनेटिक एनर्जी होगी और यहां पे सिर्फ potential energy होगी, यहां पे सिर्फ काइनेटिक एनर्जी होगी। तो पीई एट डी कितना है, उल्टा लिख दिया, हाँ सॉरी उल्टा लिख दिया, KE at D is equal to PE at A. PE at A कितना है, एम पीई एट ए, यहां पे potential energy कितनी है, एम G H, ये ही होगी काइनेटिक एनर्जी एट डी। ठीक है, ये कितना आएगा, दो ये कटे एक ये कटा, this is 20 joule. Kinetic energy at D is 20 joule. इस काइनेटिक एनर्जी को लेकर, इस 20 जूल की काइनेटिक एनर्जी को लेकर इस बॉडी ने इस स्प्रिंग को हिट किया, तो ये कितना कंप्रेस होगा बच्चों, ये कितना कंप्रेस होगा बताओ? सारी की सारी मैक्सिमम कितना कंप्रेस होगा हमने ये निकालना है। सारी की सारी इसकी काइनेटिक एनर्जी इसको कंप्रेस करने में यूज हो जाएगी बच्चों। तो इक्वेशन हमारी क्या बनेगी, ये जो एनर्जी लाया है this will be equal to half K X square, इतना कंप्रेस होगा। कितना कंप्रेस होगा, इससे ये कट गया, two into two four, root four यानी के 2 मीटर कंप्रेस होगा। ठीक है, समझ में आ गई बात? चलो बहुत बढ़िया। अब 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 मैं ला देता हूं बीच में non conservative force, frictional force को बीच में ऐड करते हैं तो देखें जरा क्या होगा। सिंपल से क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं बच्चों। जैसे मान लो ये स्प्रिंग है और इस स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट है मान लो 10 न्यूटन पर मीटर। ठीक, यहां से एक ब्लॉक आया 10 मीटर पर सेकंड से 10 केजी का, मान लो सब 10, बढ़िया नंबर है, इजी रहती कैलकुलेशन। अच्छा, रास्ते में एक रफ पैच इसको मिला, बाकी सारा स्मूथ है, रास्ते में इसको रफ पैच मिला 1 मीटर का, जहां पर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन है 0.1। अब बताओ कि ये इस स्प्रिंग को मैक्सिमम कितना कंप्रेस करेगा। तो आपने ये देखना है कि जब ये स्प्रिंग को हिट करेगा तो इसमें एनर्जी कितनी बची होगी, काइनेटिक एनर्जी कितनी बची होगी, क्योंकि उसी बची हुई काइनेटिक एनर्जी से तो ये स्प्रिंग को कंप्रेस करेगा। अच्छा, तो ये कितनी काइनेटिक एनर्जी लाया, हाफ, पहले हम सिंबल्स में लिखें फिर हम वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। ये कितनी एनर्जी लाया, हाफ एम वी स्क्वायर, इसमें से कम हो गई, घट गई, इसको ओवरकम करने में, ये जो रफ पैच आया इसको ओवरकम करने में इसकी एनर्जी घटेगी क्योंकि फ्रिक्शन के अगेंस्ट ये काम करेगा, या फिर हम लोग ये कह ले कि फ्रिक्शन इस पे काम करेगा और फ्रिक्शन का वर्क डन हुआ इस पे नेगेटिव, तो इसकी एनर्जी वो कितनी घटाएगा, इसकी एनर्जी कितनी घटाएगा, frictional force into displacement. Frictional force work क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, है ना।
अब ये एनर्जी बची, ये बची हुई एनर्जी को लेकर इसने इसको हिट किया। अब ये जो बची हुई एनर्जी है ये हाफ के एक्स स्क्वायर में जाके यूज होगी। समझ में आई बात आपको? तो यहां पे हमारी देखो इक्वेशन क्या बनी। अगर हम पूरा इसको और फॉर्मूला लगा दें, जरा एक मिनट रुको। फ्रिक्शनल फोर्स क्या होती है बच्चों? म्यू इंटू एन। एन और एम जी बराबर होंगे क्योंकि वर्टिकली कोई डिस्प्लेसमेंट एक्सेलरेशन नहीं है, तो ये हमारी इक्वेशन बनी। ठीक, समझ में आई बात आपको? ठीक है, और थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो इसको। V square by two, M cut रहा है ना, mu G S equal to half. अच्छा एम तो है ही नहीं, एम इधर नहीं है, एम कट नहीं रहा है, तो यही हमारी सिम, सिंपल इक्वेशन है। <clears throat> ये जो एनर्जी इसके पास बची बच्चों, ये जो एनर्जी इसके पास बची है, एक बार फिर समझा देते हैं आपको। ये जो एनर्जी इसके पास बची, इसी बची हुई एनर्जी से तो इसने स्प्रिंग को कंप्रेस किया। तो स्प्रिंग को अगर इसने एक्स कंप्रेस किया है, मैक्सिमम, मैक्सिमम कंप्रेशन यानी कंप्रेस करके रुक जाएगा वहां पे, तो इसको इतनी एनर्जी ही तो अवेलेबल है इसके पास कंप्रेस करने के लिए, सारी की सारी इसने स्प्रिंग को दे दी, उसकी Elastic potential energy बना दी, तो हाफ के एक्स स्क्वायर के बराबर होगा। समझ में आई बात आपको? ठीक है, सो पुट करो values, half M V square, ten का स्क्वायर हंड्रेड माइनस म्यू कितना है जीरो पॉइंट वन इंटू एम कितना है टेन इंटू जी कितना है टेन इंटू एस कितना है वन इक्वल टू हाफ के कितना है टेन इंटू एक्स स्क्वायर। ठीक है, समझ में आई बात? तो ये थोड़ा सा सॉल्व कर लो, thousand five hundred minus hundred by ये तो हो गया ten equal to five x square, four hundred ninety x square equal to, है ना, सही बोले, four ninety by five, ninety eight, x is root ninety eight, ninety eight होता है फोर्टी नाइन इंटू टू, तो एक्स हो गया सेवन रूट टू मीटर। इस तरीके से समझ में आई बात? जैसे जैसे एक बीच में रेजिस्टिव फोर्स आएगी, उस रेजिस्टिव फोर्स को कम करने में बॉडी की एनर्जी खर्च होती जाएगी। तो आप देखो इतनी बची, अब इतनी बची, अब इतनी बची, उस बची हुई एनर्जी से जाकर वो काम करेगा जो भी फाइनली काम करेगा। ठीक है, अगर हम इसको law of conservation of energy से करना चाहें कि यहां पे जितनी एनर्जी है यहां पर उतनी है, तो नहीं कर सकते, है ना। क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज एनर्जी कंजर्व्ड है ही नहीं ना इस केस में, इसीलिए तो इस, इस वाले चीज को हमने बाद में इंक्लूड किया। एनर्जी कंजर्व्ड ही नहीं है क्योंकि एनर्जी एक एक्सटर्नल फोर्स को ओवरकम करने में खर्च हो रही है। फिर भी अगर इस केस में अगर आपको लगाना हो law of conservation of energy, तो उसकी ये फॉर्म हो सकती है बच्चों। देखो क्योंकि टोटल एनर्जी बराबर नहीं है तो आप ये लिख सकते हो total energy final minus total energy initial. देखो फाइनल एनर्जी जो है वो कम होगी, इनिशियल ज़्यादा होगी, तो हम इसको पहले ऐसे लिख लें इनिशियल माइनस फाइनल, है ना, total energy initial minus total energy final. कहाँ गई बाकी की energy? That is work done due to non conservative forces. Work done due to non conservative forces, उनको ओवरकम करने में जो वर्क लगा वो ये एनर्जी होगी। फॉर एग्जाम्पल इनिशियल एनर्जी कितनी थी? हाफ एम वी स्क्वायर, और स्प्रिंग की जीरो। फाइनल एनर्जी कितनी थी? सिर्फ स्प्रिंग की हाफ के एक्स स्क्वायर, ब्लॉक की जीरो, क्योंकि जब पूरा कंप्रेस कर दिया तो उसका वेलोसिटी है zero. Work done by friction mu M G S. अब जरा इसको इधर ले और उसको उधर ले जाओ, half M V square minus mu M G S equal to half K X square, और ये यही इक्वेशन बन गई जो हमने अभी पीछे बनाई थी, है ना। अब मैं एक और एग्जाम्पल आपको देता हूं, बढ़िया सा बड़ा सा, और फिर इसको हम ख़त्म करते हैं, और इससे भी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस हम लोग लेकर आएंगे सेकंड video lecture में conservation of energy के। मान लो यहां एक स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है, यहां से एक ब्लॉक आया और यहां से लेकर यहां तक रफ है ये पूरा पैच, ठीक। मान लो ये है टेन मीटर, ये ब्लॉक है हमारा टेन के जी का, जो कि यहां आ रहा है मान लो थर्टी मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से, ठीक, समझ में आई बात। अच्छा बताओ इस टेन न्यूटन पर मीटर के स्प्रिंग कांस्टेंट वाले स्प्रिंग को ये कितना कंप्रेस करेगा। इस रफ पैच की लेंथ है टू मीटर और इसका कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन है ज़ीरो पॉइंट वन। बताओ ये इसको कितना कंप्रेस करेगा। अब जरा इसको वैसे ही एनालाइज करें पहले सिचुएशन को। ये काइनेटिक एनर्जी लेके आ रहा है, यहाँ से यहाँ तक सब कुछ स्मूथ है। देखो यहाँ भी रफ पैच होता तो आपको कहानी पता है क्या करनी, यहाँ से लेकर यहाँ तक सब कुछ स्मूथ है, तो ये इतनी काइनेटिक एनर्जी लेकर जैसे ही इस हाइट पे चढ़ेगा इसकी काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज होगी, है ना। किस में डिक्रीज होगी? Potential Energy बढ़ेगी, क्योंकि हाइट बढ़ रही है, Potential Energy बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज होगी। बची हुई यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो फर्दर डिक्रीज होगी, क्योंकि यहाँ पे इस पे रफ पैच आ गया।
फिर जो काइनेटिक एनर्जी बचेगी शायद ना बचे, हो सकता है इससे पहले ही रुक जाए, तो हमारा आंसर होगा कि भाई इसको कंप्रेस करेगा ही नहीं। फिर जो एनर्जी बचेगी उससे इसको कंप्रेस करेगा। देखो ये कितनी एनर्जी लाए यहाँ पे, half M V square minus ये चढ़ने में कितनी खर्च हो गई, ये हाइट चाहिए ना मेरे को, ये एच, बट ये होगा टेन साइन सिक्सटी डिग्री, भाई hypotenuse into sine theta that is perpendicular, तो minus M G H, further इसमें से और घटी म्यू एम जी एस, ये बची, इससे ये इसको कंप्रेस करेगा। समझ में आई बात? ठीक। या फिर मैं इसको क्या लिखूं, ये जो पीछे आपको इक्वेशन बनानी सिखाई थी कि initial energy total minus final energy total equal to work done by resistive forces, बिल्कुल उस तरीके से बन सकते हैं। कैसे? इनिशियल एनर्जी टोटल कितनी है, सिर्फ half M V square minus total जो फाइनल एनर्जी है वो तो एक तो इसकी है स्प्रिंग की, सिस्टम क्या है, स्प्रिंग प्लस ये बॉडी, प्लस बॉडी की potential energy भी तो है, वो एच हाइट पे चढ़ गई, and this is initial energy minus final energy, that is work done by resistive forces which is mu M G S. अब देखो ये माइनस वाला है उसको उधर ले जाओ प्लस हो जाएगा, इस माइनस वाले को इधर ही रखो, इसको भी इधर ले आओ तो ये भी माइनस का हो जाएगा, तो यही इक्वेशन बन जाएगी, है ना। अब बस सॉल्व भी करना है, बस काम खत्म हो गया। तो पुट करो जरा इसको, एम कॉमन ले लो, एम कितना है इसका टेन, टेन बाहर कॉमन आ गया, एम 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 तीनों में कॉमन आ गया, हाफ थर्टी का square nine hundred minus G H ten into ten sine sixty minus M बाहर चला गया था zero point one mu G S equal to half K X square. अब ये कंप्रेस करेगा कि नहीं करेगा, ये पहले ही रुक जाएगा, हमें कैसे पता चलेगा? एक्स जो आना है वो स्क्वायर है तो इधर आके रूट होगा, तो ये नेगेटिव नहीं आना चाहिए। ये नेगेटिव अगर आएगा, यहां से हाफ कॉमन ले लो जरा, ये हाफ हट गया, ये हाफ हट गया, और यहाँ पे टू और मल्टीप्लाई कर दो, है ना, तो ये इससे ये कट गया। के हमारा कितना है, के टेन है, तो टेन से टेन कट गया। तो आप ये देखो जरा, ये नेगेटिव नहीं आना चाहिए। Nine hundred minus one point seven three into hundred, one seventy three minus forty, नहीं आ रहा नेगेटिव, है ना। इसका मतलब है कि कंप्रेस करेगा। Nine hundred minus one seventy three, Minus one seventy seven, nine hundred minus one seventy seven यानी कि seven hundred twenty three, x equal to under root seven hundred twenty three metre. जो भी इसका रूट आएगा वो आप निकाल लेना, लेकिन पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब कंप्रेस करेगा, अच्छी खासी एनर्जी लेके यहाँ पर पहुंच रहा है, कंप्रेस करेगा। अगर ये नेगेटिव आ जाता मतलब इससे पहले कहीं पर रुक रहा है। और फिर हम वो भी निकाल सकते थे कि कहाँ रुक रहा है, निकालो, अपना दिमाग लगाओ। हो सकता है बीच में यहाँ पर ये नीचे चला जाता तो फिर से इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती, फिर यहाँ स्प्रिंग लगा होता, कैसे भी कर सकता है क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये आपको आइडिया दिया है कि आपको किस तरीके से हैंडल करना है law of conservation of mechanical energy को। अब इसी के और बढ़िया न्यूमेरिकल्स के साथ मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट video lecture में। आप करते रहो बहुत सारी प्रैक्टिस और पढ़ते रहो, और फिजिक्स सारा प्रैक्टिस का काम है। न्यूमेरिकल्स जितना हो सके सॉल्व करो, जितने ज़्यादा न्यूमेरिकल्स सॉल्व करोगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video lecture में।